कि वेल्कम एब्रीवन तो दा ओन्लाइन प्लाट्फॉर्म ओफ मेक्स ओवर्सीज अपनी पीटी दी सीरीज नू कंटीनू कर दे आ रहे हैं अपनी पहला निया वीडियो से विच आपां बाक्की मध्यूस चिमिंकी अपनी पीटी स्पीकिंग पीटी राइटिंग अपनी जो पीटी दी लिसनिंग दी टाइम मेनेजमेंट हैं इस साइट टॉपिक से गल कर चुकी हैं डिसकेशन प्रॉपर कीती है तुसी जाके अपनी चैनल ते वीडियोस चेक कर सकते हो फिर भी थोनू किसे भी टॉपिक दे विच किसे किसे भी टॉपिक रिगार्टिंग कोई भी होवे फिल फ्री टू आस्क इना कमेंट सेक्शन आपा दुबारा थोड़ी डाउट्स क्लियर करांगे ओके जी आज जदी अपनी वीडियो टॉपिक है रीडिंग मोड्यू ठीक है रीडिंग मोड्यूल दे विच टोटल अपने को ले 5 कोशन्स हुंदे ने 5 टाइप बट रीडिंग के एहो जा में मोड्यूल हैगा ठीक है जो फिर भी डिफिकल्ट लगदा आपा नो ओके और अज दी इस वीडियो दे विच आपा यही यल करनी है ओके भी किस तरह एस दे विच आपा आप दे मार्क्स नू लेके ओना किस तरह स्कोरिंग आपा करनी है और ज यह अनदर टास्क है गया जैना आपा करके एजली अपनी एट लीस्ट रीडिंग विच आपासिंग मार्क्स का लाई सागए ठीक है पर सिर्फ और ना थे डिपेंट नहीं रहे ना ओ एक अल्टरनेटिव हैगा और बहुत वधी आएगा ठीक है और उसनों तुसे यूज कर कि एजली अपने रीडिंग दे विचो मार्क्स जो है अपने इंक्रीज कार साख देऊं ओके होन सब्सक्राइब पर स्कोरिंग दिगाल करिये ठीक है जी और इच मोडियूल 90 मार्क्स दा हुंदा अपनों अपनी स्टडी दे अकॉर्डिंग अपनी रिक्वाइर्मेंट हुंदी है ठीक है जे तुसे यूके व्याइद एक्जाम देर होता हो ओबरुल 43 मार्क्स एनफ सब्सक्राइब अपनी स्कोरिंग चाहिए हंदी है ओके रीडिंग दे विच स्कोर आउनी रीडिंग जो ही लेके जाना थोड़ा है मुश्किल होया है एस कंपेर टू आल्स रीडिंग जो पीटी दिया हो थोड़ी ट्रिक्की हुंदी डिफिकल्ट था अपना नहीं क्या है साथ क्योंकि हर एक क्वेश्चन दे नाल ओदे आंसर दित्ते हुंदेने वीज आप्शन संदेने अपने अपने कोल आप उसते वेच्छो एक आप्शन अपना करेक्ट चूज कारना ओके है हांजी हुआ है फोन स्कोरिंग दे विच मै इंक्रीज कर साथ कदे तोसी एक टैम तसी डीडिग नो बिल्कुल भी अटैंप्ट नहीं करके हो देख दा कारना नहीं हैगा ओके मतलब यह तोसी बिल्कुल एटैंप्ट नहीं कर दे ठीक है फिर भी तडी रीडिग दे विच्छों मार्क्स इजली तोसी मतलब जीरो ता नहीं आओगा फिर भी अट लीस्ट इस थर्टी प्लस तोसी वैसी लह साथ जे तोसी अटैंप्ट भी नहीं करके आरे पीटी दे विच्छ जीरो स्कोर किसे दा नहीं होना ओके क्योंको शुफलिंग दे करके कुश्चन से मार्क एधर नहीं हैगा कि एक मोड्यूल तोसी ट लग रहे हैं को एक पर्टिकुलर टास्क डिफिकल्ट लग रहे हैं मुझे मैं रीडिंग दिखाल करां तो मैं सब तो पहला टॉपिक अपने पीटी दा रीडलाउड ठीक है एंड रीडलाउड एक विजा टॉपिक है जो बहुत जादा एजी है ठीक है और यह स्पेशली एक वीडियो आप पर डेडिकेटेड एक बनाई है तो उसी जाके चैनल दे चैक कर सागें किस तरह तुसी इन्हों इंप्रूव करना रीडलाउड दे अराउंड ट्वेंटी थी मार्क्स हों दें सिर्फ और सिर्फ रीडलाउड देजे तुसी रीडलाउड परफेक्टली प्रॉपर्ली गारती तो आप देख सागें कि आपनों किन्ना जादा फोकस कारन दी जरूरत है गिया सिर्फ इस क्वेश्चन थे जिदे आपनों तेई नंबर मिल रहे ने और मैंनु लागता कि रीडिंग दे विच एने माक्स जाने कुई छोटी यह और सिर्फ कंटेंट जानतेर निक्यों में रीड हमिएं कंटेंटे कंटेंटर रूसे रीड कारें हिं रूठ एक रीडिना फॉत पाँच क्वेश्चनन अ काउंट होँ ते हमिए लावट मेंao कारन तो तेकर में राओंद नंबर lushने डिदग ठाउर जाने होंगति सारा कगनेट एत्लीष कि करन एड़ कर आई देओं रीड लाउट देविच फेर भी आपा गाल करिए तरही नंबर रीड लाउट देविच एगदर लेके ओने कोई होखी गाल नहीं सिर्फ एक कंटेंट है अपने को ओं जस्ट रीड ही करना किदा कारना है किस टेक्नीक्स नो अपना होना कि आप उदेवि नेक्स्ट है समराइज रिटन टेक्स्ट समराइज रिटन टेक्स्ट भी अपने को रीडिंग मोड्यूल दा पस्ट टास्क है ओके हुण यह टास्क भी बहुत सिंपल है यह इस टास्क मों टैंप्ट कारने विले आप अपा जस्ट एक कॉपी पेस्ट टाइप काम हैगा और मैं नोला देश तो ज़्यादा इजी की हो साथ आपके कोईशन नोटाम्ट कार रहे हैं तो कि फूर इसकोईशन दे भी दस मार्क जान देने एंड इसकोईशन दे मार्क जो अपने उस दे विच है कि सैवनी नहीं थीक है फूर एस ते नंबर और अपने रीडिंग विच क्यो कि मैं सो नूँ पता लगो अभी केड़े कोईशन दे मार्क केड़े मोडियूस चे एड हो रहे है तो ओधी अटेप्टेशन देखो कि में हो रही है ठीक है एदे विच मतलबना कई वर त मैं देखे स्टूडट चाटी रीड करी आंदे वी आहां अच्छा एदे मार्क सब्सक्राइब करें अपने रीडिंग पार देविच राइटिंग देविच तुस्य जाके देख सांग देओ अटेम्टेशन है किस तरह करनी है और एदे विच भी दास मार्क्स बहुत ही है को कॉपी पेस्ट आड़ा क्वेशन है ता इस फोकस कारनी बहुत साथ जरूरत ह थर्ड है कि हाइलाइट इनक्रेक्ट वर्ट्स जिनन वह पर पदलब उनी तवज्जों दन देनी पर देन दी जरूरत है गिया क्यों को नौन नमबर तरह दे रीडिंग जान देने और लिस्निंग दा विक इंपॉर्टन क्वेशन हैगा ओके सामझ लोग कि तैने तो चार हों देने अपने को एन इन अधी प्रेक्टिस करके भी तुसी अपने स्कोरिंग इंप्रूव कार साथ रिडिंग दे विच ठीक है जी एन नेक्स्ट कोईशन आपने को लेग हाईलाइट इनकरेक्ट समरी ए दे भी दो नमबर ए भी अपनी लिस्निंग देक कोईशन हैगा और यह दे भी दो नमबर अपने एड हुन देने रिडिंग विच ठीक है जी था ए ओ चार कोईशन्स ने जोगी बहुत जाधा इंपॉर्टन ने और यह नहीं प्लास कराना तोटल अपने को 44 मार्क्स हो जांदे है और 44 मार्क्स सिर्फ सिर्फ तुसी अनदर मोड्यूल्स नूँ पढ़के ला रहे हो ओभी रीडिंग विच हो तो जाए किसे बंदे नूँ किसे भी बच्चे नूँ किसे भी स्टूडन नूँ डिफिकल्ट लग दी है ना रीडिंग तो तुसी की कारना जास्ट अनदर आरते भी तो सी फोकस कार लाएं नियो प्रॉपर निठीक है तो एक जिन धना थोड़े एस देना थोड़े किस चेंपरूब होगा स्कोर श्कुर स्पीकिंग वेच भी होगा आंद रीडिंग भी जा रहे है इस दे राइटिंग एंड रीडिंग इस देना लिस्निंग यह दे विचे सारा content सामने रीड कारने इस दे विचे सारा content सामने उस तो जस्त कॉपी-पेस्ट करना ठीक है summary बनाओ है lines नो भी टो type करना होंद आप अपने inbox दे विच ठीक है and highlight incorrect words था मतलब recording सुन रही है सुन दे-सुन दे ही आप अपने just click करना on that word which is incorrect according to the speaker speaker कुछ ओल वो ओर बोली है और अपने screen लुटते कुछ ओर वर्ड लिख्या हो है ठीक है simple ता and last है का highlight incorrect summary यह mcq type question होंदा ठीक है ओधे दोर number add होंदे अपने किस्ते विच रीडिंग विच ता आप 44 marks ता अपने वैसे ही आगे अपहले ता reading शुरू भी नहीं करी ठीक है जी ता जो यह पहानना है कि reading चुमाक स्तानी होंदे ते छाड़ दो ठीक है reading चुमाक आजान देने थोड़ा जही कम करना पर reading होत्ते और reading नूँ देखो दो तरीके होंदे reading नूँ attempt करन दे कुछ students ते grammar बहुत जादा strong होंदी है तो grammar basis ते चाल देने बट mostly students तो grammar भी difficult लग दिया आपन टैंसे लग देने difficult ठीक है जी मतला बहुता क्योंकि rules जो grammar दे है गया वो तुसी basic ते नहीं चाल साकते basic बिल्कुल basic लैके चलोंगे भी तो हो सब्सक्राइब हो जाने ने जो तुसी सिर्फ reading फिलंदा blanks कर रहे हो reading and writing दे विच ग्रेंबर थोड़ी अख्य हो यह है अप्लाइब करने हां जो तुसी बिल्कु डेफ्थ दे विच अपनी grammar दे विच वदिया कर रहे हो ता तुसी definitely grammar दे जाके अपनी रीडिंग दो टैंप्ट कार साओ दियो कोई कहल नी ठीक है बट जो तसी बेसिक जी रूल लेके चाल दे हो हां हो साथ भी रीडिंग फिलंदा ब्लैंक्स जो हुंदे ने ओनना विच अप्लाइ काट साओ दियोंगे क्योंकि युदे विच अपन डायक्त सिर्फ फाइब टू लगया होया के है वह के है एडी ए की बाई पैसिव वालो ओधे आइडिया लागे जन्दा पड़ेंगोल ठीक है तो ओधे जाधा प्लाइब मों धे ग्रैमर रीडिंग विचे इस इस रीडिंग फिलनंदा ब्लैंक्स ने थीका है और थोड़े जे एक्तादे को स्कोरिंग होना विच फॉटिफाइब मार्क सेन थार्ड थार्ड हाइस्ट स्कोरिंग पीटी दे मिचे हां जी बिलकुल अपनी इनना दी है रीडिं रा माक्स भी रहने ने और राइटिंग विछ भी एड़ हुने ने ठीक है हुन उनना नू जाता ग्रैमर ते लाएके चलो ओके या फिर तुसी कारसा दन ट्रांसलेशन बेस थे हुन ट्रांसलेशन बेस दा मतलब मेरा ए नहीं हैगा कि तुसी बिलकुल नहीं पंजाबी हिंदी का अनलाग जो कि यह मतलब यह वन टुवर्ड टुवर्ड आपा चल जी ए अनदा टाइम ही नहीं हुन दा आप इनकोल कि आपा ट्रांसलेशन बी पूरी करिए और भी जास्ट सामच रहा हुन दा है कि एह टॉपिक केड़ा है थूआ हुआ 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 कुछ पड़े हुआ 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 है कि तुक्का ला देलेश जाची आंदा है कई बार जेतों से उन्हा ही लाइन नू उन्हें थ्री टू तो फोरवर्ड स्नों पढ़के लगाओ ने तो सारे जची आंदेने मेरे खुद्ध एक्जाम दे विचे था सी कि हार एक उप्शन ज तोड़ी पर दाउट चरहने अपर पहले हाइक बना लेकता की रीडिंग ओखी है यह तो तुसी कार सागदें मतलब ट्रांसेशन बेस्ट आपके में करना एक्जामपल देखा एगे ठीक है जी ओधा मतलब हुंदा कि तुसी जस्ट एक आइडिया लगाना हुंदा कि पैसेज तुसी जो भी अपन पराग दितता हुए फिलेंदा ब्लैंक सेगे यह टॉपिक केड़ा एंड की थोड़ी बहुत गाल चल रही है हुँन हर एक वर्ड दा मीनिंग नहीं पता हुंदा हर किसी में ठीक है तो तुसी एक आइडिया लगोना हुंदा है कि यह थे कंपेर होई और जान्द है की गाल हो सकती है ओस्ते बेस्ते लगाने हुँन यह अजय तुसी फाइफ लिंदा ब्लैंक सेगे एंड़ तुसी थी भी सही जा रहे हुँ ठीक है एक हाँ एक प्रैक्टिस करें करो जिन्नी जादा तुसी प्रैक्टिस करोंग रहा थो उनका लोकेशन उन ल अपन को रट्टा मराद हुआ अपन लेखे होए होंगे और उसनों आप बार-बार मतलब रिवाइस करके मतलब उस चीज मों याद कर लांगे और फेर आजुआ नहीं हुंदा मतलब वो आईडियास हुंदेने बेसिक चीजां हुंदेने जिमें कई बार हुँना कई बार त लेटर कैपिटल हुआ ठीक है यह चीज होगी और वाउद दना शुदू हुआ नेक्स्ट ऑप्शन जी ब्लैंक दता हुआ है ठीक है है ता हो सा था सिंगुलर ही आ हुआ क्योंकि अ लगया हुआ था अग्ये जो भी ब्लैंक चाहुआ वहा था अलिमिनेट कर रहा को रो पहुँ सारे दे सारे एह नहीं है ग्रेजुएटी नहीं सारे प्लस टू आले नहीं है ना तम मिक्स अप उन्द स्टूरेंट्स दा ता उस अकॉर्डिंग ही रीडिंग उत्थे हों दिया एक्जां एस कंपेर टू प्रेक्टिस टाइम या एप यूनी एप लगालो जो भी या प्रेक्टिस कर देओ ओदे कंपेरिजन एक्जाम दे भीच रीडिंग हमेशा ही इजी हों दिया हमेशा इजी हों दे रीडिंग इवन की रिपीट भी हो यंदिया है रिपीट दे चांसे भी हुन देनी डैफिनिटली हो यंदेनी क्योंकि ओ फेर है जो तुसी सारी और प्रेक्टिस कर दो को लोकेशन पता लगना लागना आइडिया लगना देवी एस मतलब ना एक आइडिया आपने बने लागना ट्रांसलेशन बेसिस्ते चलोंगे तहां एजली तुसी चीज में लादा ज्यादा कवर अप कर पाऊंगे एस कंपेर टो ग्रेंबर ठीक है जी कि आपर रीडिंग बिलकुल ही टेम्ट भी नहीं करके एड़ मतलब ही नहीं कि छाट के आजयो कारनी है डेफिनेटी कारनी क्योंकि यह नहीं पता कि आपनो ओ जो बाकी कॉस्टिंस है क्यों फुल ओ फुल लाए रहे नहीं चलों 44 भी नहीं आ रहे आपने जो टोटल आपर लागे चलिए ठीक है ता अपा 35 ता लाई साग देयों बाक्की मोडि ओल्स तो ठीक है और रीडिंग जो सिर्फ रीडिंग राइटिंग नहीं हुंदे कांगे अक से स्टूरेंट्स नूं रीडिंग राइटिंग डिफिकाल्ट लाग देया एंड रीडिंग आल यह बट जाधा तर ना रीडिंग दे विच अपनू प्रॉपर नाउन ऐज ऑप्शन से विच बहुत रेर चांस हुन देगा कि अपन दित्ता होवे क्योंकि ओट अज टॉपिक बन जान दा अपने पैसेज दा तही बहुत काट देखन मिल दा कि फिल इन दा ब्लैंक से विच आ प्रॉपर नाउन मिलुआ ओके जी हां टॉपिक दे तौरते हो सब्सक्राइब रेर चांस हुन दा हां आज आंदेने जी कोई काल नहीं हां जी प्रॉपर नाउन में था डेफिनेटली तुसी वो दा फिर्स्ट बड़ भी कैपिटल होना ही चाहिए बट चांस का तो हुन द कर दितते हों और फर्स्ट केपिटल ही दितता हुए बट जी रीडिंग करां सिर्फ रीडिंग फिल अब्लैंक देना दे डाउन आप न ओप्छन ड्र और रह भी जिननानों आपके निया है ओनना दे वेच्छ जो हैगा भी चार प्शन सब्सक्राइब और तो हुए निच पांजी था दो ही आप्शन दत्या होंगे जिनना फर्स्ट बड़ कैपिटल होंदा है गा स्वरी अल्फाबेट कैपिटल होंदा फर्स्ट अल्फाबेट और तो आप आइडिया लगा साकते हैं जो भी अपनी सेंस बांद रही है जिस भी टॉपिक ते काल हुई या पेराग् पॉप्शन ऐसा कनेक्टर ही हुनदा कॉन्सक्त तेनी काफी आजांते नी दी टॉल इंदा ब्लैंक्स हंवाइडिया फिर्एं अपने कुल कॉंदा कॉंदा पी अपने कनेक्टर तो पहला कॉम जातर किरी ना बाट्चॉ कोम जान्स साकते होंदें पूंकि रीदिं नू उक ब्लैंक दland अार ही चार वब्सेंस निहां लित हिसी बस इक पर ब्रांगा लिए आपने शब्ण कूमा सिसी अपने ब्लैंक विछ एथी कनेक्टर अग्ये ठीक है यह कान नीगें आपने यह थित जड़ दे परसस्ट इस औि भीूर प्रसस्ट भी अश्याल hack and spray ठीक है दन कनेक्टर दा यूज कर दे दन कॉमा होंद तक ओस चीज दा भी एक आइडिया होंदे भी थे और क्योंगे जादा ऑप्शन्स होंदे ही नीहों थे जो आपने को एक option देवेचे चार आपनों connector देते हुए यह जीज के में पता लगूँ भी केड़ा connector दा मतलब की है ठीक है और केड़ा आपा connector होते यूज कारना जी चार options देवेचे पता होना चाहिता है केड़ा connector केड़ी चीज दासता यह में थोड़ा थोड़ी प्रेजन कीता है पहला है तू एड इनफॉमेशन हुझे थो नू लग रहे है कि मेरे ब्लैंक दे रच कोई information एड हो रही है कोई जानकारी हो दसी जा रही है वंदर पहला किसे चीज दे गाल हो रही से और उससे दे रिलेटेड कोई हो इनफॉमेशन एड गीती जा रही है ठीक है तो आ उत् इड हो रही है नेक्स्ट ठीक है तो उसी चार ओप्शन से विच्छ इजी हो जो जो नू ऐलिमिनेट करने की केड़े एथ नहीं आ सागदे और केड़े ओप्शन से थे अपनी एड हो सागदे ने ठीक है जी फोन एस दे विच ए अपने को लो कुछ किनेक्ट ने अडिशन वाली मोर ओवर फॉर्दरमोर अडिशनली इन अडिशन तू और आणसो नेक्स्ट है तो कॉन्टरडिक्ट कर रहे लाइं और ऑसे भीच जैस उन्हों लाइन कॉन्टरडिक्ट कर री है बट नाल दो ओप्शन अडिशन दे या अदर को गेव रिजन आल दे रखे तो अवे दिमाख नी लोना उन्ना चीज मों हटाओ पेला उस सबाए जादा तर रिदा हुंदा कि दो एलिमिनेट हो यंदेने दो पाचे यंदेने दो दे विच्छो केड़ा लगना उपन थोड़ा मेनिंग लाइन रीड कारनी पेंदी है पहला लास्ट अग्गे पिछे की कहना चाहर है कई बार हुंदा कि अपनु फर्स्ट अली लाइन ब्लैंक तो पहला अली लाइन पड़के नहीं पता लगदा बड़ जो तो अपन नेक्स्ट लाइन थोड़ी रीड कार देया ता अपने को फिर्टी मिल्ट सारे कुश्टन अटांप्ट कर लिए गया तो सुझ के देखो शेक्स सब्सक्राइब को राइटिंग आ अले रीडिंग राइटिंग आगे और फाइव कोश्टन मेरे को लाइगे विडिंग दे 11 होगे अट तू तू त्री अपने को री आउडर भी आया देने 14 दे रांडे कोश्टन सोगे 14 15 दे ठीक है और अपने कोल मल्टीबल एमसी क्यू हूं देने दो टाइब दे ओव भी कई वर लास्ट दे विच दो एक्स्ट्रा भी आ जंदा ठीक है ता समझ के चलोगी 16 तू 17 कोश्टन सोगे अपने कोल ठीक है और तुसी इक पीटी बहुत जादा इंपोर्टन्ट है और एक सिखोंगे कि तो प्रेक्टिस तो अपनी प्रेक्टिस कारनी हूं दिया कि आपनू अट लीस्ट एक तो हाद एक डेड़ मिनट लेस दन दो ठीक है जादा नहीं जाना वैसे डेड़ मिनट लेके चलोगे वन अना हाफ मिनट ही स्पेंड करो एक अपने पैसे जोते एक फिल राइटिंग रीडिंग राइटिंग दियोते एंड ओस दे उत्ते ए नी सोचन बाया है ना जेड़े तुन सही लाग दे पहला ओ कर लो एंड ओड़े जादा बतलब ताहीं ता कहने भी ट्रांसलेशन बेस ते जा रहे हूं तुसे ता मतलब आप डीप मीनिंग दे बिच नहीं जाना एक बस हलका यह कंशेप्ट सांजना होंदा है कि कहना की चार है ओके आर्टिकल्स थे बेसिस थे भी है एल्म एलिमिनेट कर सकते हैं हां जी पहला जी मैं आप एंदा में गाल लग करी सी पहला भी यह स्टॉक दास्की कहीं सी कि सपोज एन लग गया हुए है ठीक है होना आपने पने पता है ओव्वेस जी गाल लावी जी नेक्स्ट आपने को आप्शन से वाउल साले दो ही दित्ते हुए तो दो ही रहेगे और दो वाउल साले दो विदाउट आले है गया तो ओथे अलिमिनेट कर सब्सक्राइब है तो नहीं आओगी ठीक है इस तरह आपका कर साग दिया ओके जी बिलकुल कर साग दिया है ओही गाल लागी ना एलिम यह किनेक्टर से यूज हूंदा हावएवर ऑल्दो बट वाइल वेरेज येट नेवर्डिलेस कई बर कि हुंदा कि ऑल्दो लग गया हुए अग्गे ऑप्शन से ते और यह ट अलपक स्ट्रेक्चर भी यूज कर दे हुए ता लाइन जी प्रॉपर पर पढ़के चलने ता जी ओप्शन ते पीची चार ओप्शन से ते हुए ता चांस है कि यह टा सकता ठीक है यह जो एही पालोगेशन कहलो ठीक है जो आईडियास लग दे आपनू रीजन दित्ता होया है ठीक है अपन लग रहें कि इस लाइन दी वीच एक रीजन मेंशन हैगा ठीक है और इनफोर्मेशन दित्ती जारी ओस अकॉर्डिंट टो सी कनेक्टर सा उनों पता होना चाहिए तो रीजन देर हैगा अकॉर्डिंट ता विकॉस सेंस अंस कन्क्लूजन हैगा तो देर्फोर हैंस सो अंड दस ओके अंड कन्क्लूजन देली आप अपने ऐसे भीच भी थे किनेक्टर सी यूज कर दें या तो चीज होगी ए में दस से सी आइड इंफोर्मेशन आने अपने पहला भी गाल करें से अपा समराइज रिटें टेस्ट दे विच आप अले कनेक्टर सी यूज करने हों दे जिदे विच आप अडिशनल इंफोर्मेशन दखा आधने एक सेव साइड रहन दी है कि अपके जी ता यह सी के सारे अपने कनेक्टर अग्या आपकुछ एग्जाम्पल वेख लेने अपने रीडिंग और राइटिंग फिल कि रीडिंग और राइटिंग फिल इंदा ब्लैंक्स नूं किस तरह अटेंप्ट कारना ओके है हां जी होन ए जो मिलकूं मेरकोल एक पैसे जाएगा रीडिंग और राइटिंग दा ठीक है जी फोन एस दे विच देखो एक चार ओप्शन दते हों देने आपने को ले ऐस तर जा रही है कि तो केड़ा किनेक्टर ओना चाहिए है पुर्ण आप ऐसेज मेरकोल है कि आर्ट बारे ठीक है आट इस एव्रिवेर टॉपिक लाइन में टॉपिक तो पता चलदा पर ठीक है बट मैंने पीपल फील लाइक दे डांट अंडरस्टेंड इट ठीक है जी दे में अब जे डा वाट दा आर्टिस्ट इस ट्राइंग टू से ओ सोच दे कि आर्टिस्ट की कैना चाहरे अपनी आर्ट दे थुआ और हाव टू डैश टू पेंटिंग आव टू डैश टू अपेंटिंग अप्शन सेगे नी मैच इन्जॉय रिलेट एक्सेश और अग स्क्लप् अब लगदा कि यो समझ नहीं पा रहे हैं ठीक कुछ लोक करने दा लगदा ए उना लाइं तो पता लगवा पने उथे ऑप्शन दा आंसर की आवना चाहिए ते में वंडर वाट दा आर्टिस्ट इस ट्राइंग तो सेच वोच दे कि आर्टिस्ट की कहना चाहरे है ठीक है ह अब दार possess म्रक क्नृश मैच कि महीं पत की आरandsर ना अट्सक्ट माछस मेर् सबस्क्राइब वने डगदा वाट कि सान रहे हैा बाट रहे है है फ्शूर मिल misin आउतना तैंटिस्ट क का रगदा घ्वाविवारी है है अश कि नहीं ए मृषिय करना आउप्श आश अच्श करन पेंटिंग में बेख की कर सकते हैं आप ओर लाइन डिफरेंट होनी थी ता फिर आ दोनों आप्चन तक गए पेंट और नेक्स है का हाओ टू मैच टू पेंटिंग और स्क्लप्चर पेंटिंग देना आप मैच नहीं हो सकते हां आपनों बनाया जा सकता उस दिन अकॉर्डिं और यहां जी और और हाव तू रिलेट हां उधना डेफिनिटली कर जा सकता पेंटिंग आपके नहीं विए इत्थे फीलिंग कहना की चाहरे है तब आर्टिस्ट कोई भी होगो जो कोई भी परसन है आपके सनाल आपने चीज़नों रिलेट करने फिर ही अपनी फीलिंग एक यहां ओर डिग्री तो एप्रिशीट है इस डेश छामिकेशं फै इस इस देफारेटिंग खाल लेकर किने इन्मोशन संपन नहीं प्रफ can activate u नाल तुसी लाक देखो वड़ केड़ा होना चाहिए अनोट टूशी दुश वह हो नो होले कम्यों मिन्स फेर लग रावना सी हो जातर पर पड़े लिके दी पर सकती है घाऊlt आट पेंटिंग या स्क्लप्चर एह जी चीज आट एह हो फॉर्म है जेडी आधे इमोशन से वैसी दुखाउं दी है ता एथे कम्पेरिजन कर रहे जा रहे है कम्मिकेशन वर्ड यूज कीता है और फॉर्म एक रूप दिता रंदर ठीक है मैं तो एलिमिनेट करना पहला है आधो तो बिल्कुली अपने काइंट्स ओफ एंड नोट टू तो बिल्कुली अपनू पड़की बता लागे ना कि एधे को कम्मिकेशन देनाल आईन साथ हां मीन्स ओफ सोच लहें देवन बच्चे कि आपन जात रही चीज का लें मीन्स ओफ कम्मिकेशन है जो भी चीज आ क्योंकि आठ दी गल हो रही है तो इत्थ होना चाहिए अफॉर्म हो ठीक है नेक्स्ट है का वन भी तू प्रोच आट इस तू सी इट एंड इंट्रेक्टिव हां मैं थे पहला वावल सी गल कर रही सी हुने ती आइन दित्ता हो या अपने कोल ठीक है फुने तो बाद इंट इत्थ है अपनू दित्ते होई नी ओप्शन्स इन स्पाइट ओफ इंस्टेड अपार्ट फ्रॉम रातर दें ठीक है वन वे तू अप्रोच आट इस तू सी इस एंड इंट्रेक्टिव एडवेंचर डैश आप पैसिव अब्जर्वेशन होन इत्थे ना कंपैरिजन दी ग अप्रोच केड़ी रखनी चाहिए आर दे प्रती अपनू ठीक है इनस्पाइट ओफ इंस्टेड ओफ अपार्ट ए ओप्शन्स दो ओथिया उंदेने पहले जित्थे अपन एक अल्टरनेटिव हो बे अल्टरनेटिव हो गया ठीक है अपार्ट फ्रॉम देखो अप्रोच दोवे रखियां जा साकती है इत्थे कंपेरिजन कर दे पर होना इनना डिफ्रेंस तो नो पता होना ची अपार्ट फ्रॉम दा बिल्कुली हट की हो गया ओप्शन ता आई नहीं साकता एक चीज़नों हट एलिमिनेट ही करता हट आई देता पड़ एत्थे कंपेरिजन हो र कंपेरिजन नहीं हैगा मतलब अल्टरेटिव एक उप्शन हाट के दूजा अपार्ट फ्रॉम नहीं आओगा अंड रादर देन कंपेर किता जा रहें कि आठ नो इस तरीक के दिना अपनों अब्जर्व करना चाहिए ओक है नेक्स्ट अपने कुल है इंस्तेंट ओप टाइम तक किसे भी वर्क नू ठीक है त्राइटू स्पेंड सम टाइम विद इट ठीक है हुन देखो आप एथे इंस्टेट देख्या जी है ना आप एथे कैसा दे भी रादर दन क्या हुआ है कंपेर इंस्टेड भी ता आई सागदा सीगा बट इंस्टेड ओथे यूज एक अल्टरनेटिव ओप्षिन है अपने को एंड डिफरेंट लगालो बिल्कुल जी में थे यूज किता है इंस्टेड ओफ जस्ट ग्लांस एक कामणू वेक खंदी विजाए लगा तार नहार अंदी विजाए ट्राइटू स्पेंड टाइम विधिट ओधिट ओधिट हां जी अंड डेश दर डिटेईल्स कलर पेजीज और टेक्चुर्स जो भी डिटेईल्स दिति है उन्ना ना जाते किनेक्ट करो ठीक है एंड कनेक्ट देना फिर टू होना चाहिए इसे कनेक्ट टू अग्गे ठीक है ए नहीं आ हुगा एंड कॉस्त अपने को रीजन होगा फोर्कास्ट भी एंड नोटिस तर डिटेईल्स ठीक है जी फिर नोट करो मतलब पहला एलिमिनेट करें करें करो हूं जी में आवर्ड नहीं होना चाहिए सीगा कॉस रीजन होगा फोर्कास्ट भी नहीं आ रहा कनेक्ट देना और किनेक्ट किसे चीज ना करने तो जातर वर्ड अपने ना हेल्पिंग वर्ब कहलो ठीक है ओंधी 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 हो ठीक है जी तो कनेक्ट तो नहीं आ रहा है और दोबर नोटिस करना की डिटेईल्स कलर शेप्स एंड टेक्स्च्चुर्स ओकी मेंस पहला पर एलिमिनेट करें वर्ड जीड आपन लागरे से बिलक खतम ठीक है क्योंकि कम्मुनिकेशन देनाल दाई मेंस ओंधी हमां मैं इन नहीं पाड़के इस ओप्शन नूँ छाट देंदी आइड में इस टॉपिक बारे ही नहीं पता भी की गाल कार रही सीगे ता मेरे लिए मेंस ओप्शन बिलकुल करेक्ट है ठीक है बट हुन मैं की किता इस नूँ पता लगया कि मैंने एथे कम निकेशन वर्ट डेफिनेटल यूज होया बट किस सेंस देविच होया ओके मैं पता लगद है जे आप थोड़ा इस पैसेज नूँ थोरली रीड कर दिया ठीक है बस तुसी आप दे माइंड ची रीड कारना हुन थोड़ा फट जो है कि कंप्लीड का देड़ा ओकेजी ता पने इस सारी ठीक ने ठीक है एक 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 एक्जामपल होर वेख लेने अप अन हाँ कैप्शियन सी आला है ठीक है आपने को लाइब दे सैलिनेटी अफ कैप्शियन सी इस वन एप इस मोस्ट इंत्रिगिं एक्सेक्स विद लेवल सिक्निफिकेंटी लोवर देन दाफ दे वर्ट ओशियन एवरेजिंग अबाउँ थर्द सैलिनेटी अफ सी वॉर्ट जामा तब इन बेसिक जा इनक आइडिया ता होई गया कि एहे गाल कार रहे पाई है कि सैलिनेटी हुंदा मितलब खारापन जा सॉल्टी लगाल दूसी ह सिक्निफिकेंटी लोवर देना कंपेरिजन चाल दे वर्ड से ओशियन नाल में बिल्कुल डिटेश जान दी लोड़ दी है कि अबाउट वाट सी वाट दी सैलिनेटी खारे पन दिया ठीक है सैलिनेटी जो नमतलब हुंदा दिस रिड्यूस्ट सैलिनेटी इस ड्यू तो द आउट ओफ कंटेक्स्ट ही आगे तो मैं यह दो मानों तो बिल्कुल छाड़ दूंगी होन देखो डेफ्ट ऑफ्रेश वाटर गहराई रिसीव हो रही है अपन वाटर दी नहीं ना रेट पां कोई परसंटेज है को शेदा ना कुछ और चीज होनी चाहिए नंबरिंग रि पानी आ रहे है तो पानी दी वॉल्यूम अमाउंट मात्रा दखोणी है तो एथे वॉल्यूम हो क्वांटिटी दस्थी है ने आप ओके नेक्स्ट हेगा विच डैश कंट्रिब्यूट्स अबाउट एटी परसंट अफ दा इंकमिंग वाटर मनना कॉंट्रिवूट कर रहे ह रहे हैं तो इस अफ्रेश बाटर इंटा आ रहे है तो इस तो इस तो विच डैश कंट्रिब्यूट्स ठीक है विच इस इस स्लाइटली ता नहीं आ सागदा क्योंकि 80 परसंट अच्टा हुआ है तो थोड़ी अमांट फूंट आते स्लाइटली ता पा बिल्कुल ही नहीं आ ठीक है जी लोनली नहीं हुआ अगे ऐस दिता है ते अलोन ठीक है विच अलोन कल्ला ही की कर देगा कॉंट्रिब्यूट कर दा एती परसेंट इंकमिंग मतलब आपा दो आप्शन सा बिल्कुल ही अपने कई ठीक है कि स्राइटली दा मतलब होगे बहुत थोड़ा अगे दितता ही 80% गता हुए ताप उस चीन मिनिमाइस अपनों अमाउंट गत्ती नहीं होई न हंडर देविच हो 80% है ठीक है जी हाववेवर था कैस्पियन सीज सेलिटी इस नॉट डैश थूवाउट इट वैरीस फ्रॉम नॉर्थ तू साउथ उन्हें कहा की कैप्शन सीज दी जो साल बदल दिया है पुर एस तो मैं इस ओप्शन दा बदा लग हुआ कि में बदा लग हुआ यह ने एथे केहा कि ओ डैश नहीं रहन दी बदल दी जान दी इस तो पहला अपोजिट इस तो वैरी दे आपोजिट की चीज हो साग दिया है जड़ी चीज सेम हुँबे सेम अथे अपने को ले यूनिफॉर्म ना मतलब होगा इक्वल ठीक है सेम नहीं रहन दी ठीक है शिफ्टिंग ता आई नहीं साग दा जिफ्ट नहीं कार दी ठीक है मन व्यारी होगे ना पहले यूनिफॉर्म नहीं रहन दी सेम नहीं रहन दी कित्थो पता लगया आप्शन तो जी मैं इत्थो था कि पढ़ दी तो मैं इस शायद कोई ओर आप्शन लगा देना सी पर फिर ओही गाले कि थोड़ा जा पनूं अधि रिवर वाटर एंड हाइयर इन दे सदर्न पार्ट्स दू तो हाइयर एवैपोरेशन रेट्स ओके थी दिफ्रेंसे इन सेलिटी डैश द डिस्टिबिशन अफ मेरीन लाइफ होगे जो भी डिफ्रेंसेज है कि सेलिटी दे ठीक है ओधा कुष मेरीन लाइफ दे डिस् चार ओपशन आगे डिफेक्ट, डिफ्लेक्ट, इफ़ेक्ट और उफेक्ट अफेक्ट मेरीन लाइफ एड एकोलोजीकल बैंस में डिस्टाप हो रहे है ठीक है ओ अनल यह अप्शन होन आज दिफेक्ट नहीं डिफेक्ट हो साहीथ है कूई टिफेक्ट उनिक खराब कोई result consequences की ने and affect हो गया असर होना तो असर कीते पहरे अपने को ने marine life होते ठीक है जी कीदी distribution of marine life जो अपने समंदुरी जीव हुंदे ने उन्ना दियाल कर रहे आप मेरी इन लाइफ ठीक है तो अफेक्ट कीते पहरेगा अपनी marine life थे ठीक है जी making it a unique environment for research studying the impacts of salinity on aquatic ecosystem ते इंपक् क्योंकि जो असर पहरे salinity दा इस अपने मेरी इन लाइफ ठीक है जी तुसी जो प्रैक्टिस कार देरा नाल थो नो एद्दा भी दता होना ठीक है उन्हें था वर्ब affect is used due to meaning its meaning which also have an influence or cause change कोई असर आ रहा है change पहा है cause की होया ठीक है the sentence needs a verb that describes the impact of the salinity difference वो वर्ब चाहिनीज है पर रहे थे जड़ी describe करें कि marine life and ecological balance होते जड़ी असर पा रही है the words defect deflect and effect do not carry this meaning defect means and imperfection कोई चीज था खराब्भी हो जानी ओ चीज नहीं है कि सारी marine life चे कोई खराब्भी नहीं आ सागी एक चीज चीज खराब्भी हो नहीं दिया ठीक है ओ तेक defect पहे हैं अंदर किसे भी चीज से लगारो तुसी deflect means to cause something to change direction होन deflect direction change की कार रही है होन खारापन था पाणी चुन दही है salinity definitely sea water चाहेगी है तो ओ की deflection था obviously कर ला ना out of context चल गया ता पर दो ताईयों एह एल्मिनेट कारते सीगे उस तो बाद आपने को बाचते से effect is noun meaning result result था अपने को already है गई अभी salinity था कोई असर पह रहे है ठीक है and does not fit grammatically in this and therefore effect is the correct choice एही गाल सीगी ठीक है इस तरह मंदब पहला था eliminate करना सिखो पी केड़े ओ options ने जो बिल्कुली out of context है गयते और बिल्कुली रिलेट ही नहीं कारते अपने topic ना फिर जो जादा तुसी आप जिनने भी उन options देखे हैं दो ता अपने options बिल्कुली जान दे नहीं आप पहला connectors पढ़ ले या कि reasoning आला है या किमेडा ठीक है ता तो इस तरह है नहीं प्रैक्टिस जिननी जाला करोंगे उनने इतनों थैंक यू